हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computer guru hub में आपका स्वागत है। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Computer memory. इससे पिछले वाले टॉपिक में मैंने आपके साथ मदरबोर्ड डिस्कस किया था और मैं होप करता हूँ आपने पिछला जो लेक्चर है वो देखा होगा और समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा एक बार उसको देख लीजिए। तो आज का जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं Computer memory. तो भाई शुरुआत करते हैं कि कंसेप्ट ऑफ Memory, आखिर में Memory होती क्या है। आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा, Memory का मतलब होता है यादाश्त। पर कंप्यूटर के अंदर हमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि हम कोई सपने नहीं देखते, हमारे साथ कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, या कंप्यूटर कोई सपने नहीं देखता, कंप्यूटर के साथ कोई एक्सपीरियंस नहीं होता जिसको उसको Memory कहा जा सके। तो कंप्यूटर के लिए Memory का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर के लिए एक Memory का वो मतलब होता है जहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन स्टोर है। कंप्यूटर के लिए Memory का मतलब है a place to hold some information. उसके लिए बाकायदा मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ। जैसे कभी भी आप किसी केमिस्ट में की दुकान में जाओगे तो ये देखिए, जैसे ये केमिस्ट की दुकान का मैंने स्पेसिफिकली यहाँ पे शो कर रखा है। तो केमिस्ट क्या करता है, अलग-अलग बॉक्सेस पे अलग-अलग नाम लगा के उसमें दवाइयाँ डाल देता है। अब कोई भी कस्टमर आता है तो वो क्या करेगा, बॉक्सेस के ऊपर चेक करेगा, जो बॉक्सेस में जिस जिस तरह की मेडिसिन होगी उसको डाल के वो उसको दे देगा। तो सेम कंसेप्ट जो है वो Memory का कंप्यूटर भी ऐसे ही फॉलो करता है। उसके अंदर भी क्या होता है, एक डेजिग्नेटेड प्लेस होता है, डेजिग्नेटेड स्टोर सेट होता है। उसके पास क्या होता है, एक केमिस्ट की दुकान के अंदर और एक कंप्यूटर के अंदर क्या फ़र्क रहेगा। जैसे उसके अंदर दवाइयाँ डाली जाती हैं, कंप्यूटर के अंदर इन बॉक्सेस में क्या आएगा, क्या स्पेसिफिक होगा, ये सारा डिपेंड करेगा उसको कहाँ से क्या डेटा मिल रहा है, किसके साथ क्या काम कर रहा है। तो सबसे पहले अगर मैं Computer memory की बात करूँ तो कंप्यूटर में Memory का कंसेप्ट क्या है और कंप्यूटर की Memory कितने तरह की होती है। तो कंप्यूटर में जो Memory होती है वो मेन कैटेगराइज है, दो तरीके से कैटेगराइज है। एक primary memory जिसको इंटरनल Memory कहते हैं, दूसरी होती है secondary memory. यहाँ पे इंटरनल Memory और secondary memory कहने का डिफरेंस क्या है, इससे पिछली क्लास में मैंने आपको कंपोनेंट ऑफ सीपीयू बताए थे, जिसको आप कैबिनेट भी कह सकते हो। उसके अंदर मैंने एक स्पेसिफिकली चीज़ आपको बताई थी कि मदरबोर्ड क्या होता है और मदरबोर्ड पे अलग-अलग कौन सा डिवाइसेस होते हैं, कौन से कनेक्शन होते हैं, कौन से सॉकेट होते हैं और क्या उसका स्ट्रक्चर होता है। तो जो कंप्यूटर में जो Memory के डिफरेंशिएशन है, जो बेसिक डिफरेंशिएशन है, वो उसी मदरबोर्ड के ऊपर ही डिपेंड करती है।
यानी कि कंप्यूटर की जो memory उसके मदरबोर्ड के ऊपर प्रेजेंट है उसको primary memory कहा जाता है, जिसको इंटरनल memory कहते हैं। और वो memory जो कंप्यूटर के मदरबोर्ड पे नहीं है बट किसी न किसी वे के थ्रू, या तो साटा पाटा केबल के थ्रू या यूएसबी के थ्रू या लैन के थ्रू कोई अगर memory उससे कनेक्टेड है उसको secondary memory कहा जाता है। तो ऐसे इंटरनल memory में हमारे पास जो सबसे फास्टेस्ट memory होती है वो होती है सीपीयू। सीपीयू के अंदर भी दो तरह की memory होती है, एक उसके रजिस्टर होते हैं, cache होते हैं। फिर आती है दूसरी एक रैम होती है और एक rom होती है। रैम हमारी random access memory, rom होगी हमारी read only memory. इसके बारे में मैं आपको आगे डिटेल से बताऊंगा। और इसी तरीके से हमारे पास सेकेंडरी डिवाइसेस, secondary memory होती है, जिसके अंदर मेरे पास उसकी hard disk drive, CD, DVD, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो सबसे पहले हम primary memory की बात करते हैं जो मदरबोर्ड पे होती है। जो सबसे पहली memory सीपीयू, सीपीयू के अंदर क्या होगा, जो फर्स्ट memory कंपोनेंट होता है वो रजिस्टर, फिर cache memory. तो primary memory क्या होती है? Primary memory वो memory होती है जो उसके मदरबोर्ड पे होती है। इसमें सबसे पहले सीपीयू आता है, उसके अंदर सीपीयू रजिस्टर होता है और L one, L two, L three cache होते हैं। ये चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। रैम क्या होती है हमारी random access memory. Random access memory का मतलब है वो वाली memory जिसका सारा डेटा अगर लाइट चली गई तो ख़त्म हो जाएगा। उसके अंदर दो तरह की memory आती है, एक होती है मेरी DRAM जिसको डायनेमिक रैम बोला जाता है, और वो क्या करती है, उसके अंदर कैपेसिटर यूज़ होते हैं डेटा स्टोरेज के लिए। और दूस पहले क्या होती थी स्टैटिक रैम। स्टैटिक रैम के अंदर क्या होता था, फ्लिप फ्लॉप यूज़ करते थे। जो फ्लिप फ्लॉप हैं वो एग्जैक्टली यूज़ किए जाते हैं सीपीयू को बनाने में। तो सीपीयू की कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, और सेम अगर मैन्युफैक्चरिंग अगर हम SRAM में यूज़ करते हैं तो स्टैटिक रैम की जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। तो इसको थोड़ा सा लो करने के लिए जो इन्वेंटर थे उन्होंने क्या किया, डायनेमिक रैम का जो था वो इन्वेंशन की, जिसके अंदर क्या होगा, memory कैपेसिटी बढ़ गई और उसका जो चार्ज जो है वो थोड़ा सा लो हो गया, यानी कि उसकी कॉस्ट जो है वो कम होगी। फिर हमारे पास rom आते हैं जिसको read only memory होते हैं। ये तीन तरह के होके PROM, EPROM और EEPROM। इसके बारे में भी मैं आपको क्या बताऊंगा, डिटेल से बताऊंगा। फिलहाल जो PROM का मतलब होता है वो होता है programmable read only memory, EPROM erasable programmable read only memory, और जो EEPROM होता है electrically erasable programmable read only memory. तो सबसे पहले हम बात करते हैं सीपीयू पे। तो इससे जो पिछले वाली वीडियो थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि प्रोसेसर क्या होता है, और मैंने आपको ये भी दिखाया था कि प्रोसेसर के ऊपर और नीचे चीज़ें कैसे होती हैं। तो मैंने आपको ये बताया था प्रोसेसर का जो ये हिस्सा होता है जो पिन के ऊपर नहीं लगता, उसके अंदर क्या होता है, ये छोटे छोटे से छोटे छोटे से इसको आप कह सकते हो ये रजिस्टर हो सकते हैं। और ये क्या होते हैं, ये होते हैं फास्टेस्ट memory, जो कंप्यूटर की सबसे तेज़ memory होती है, जिसकी स्पीड सबसे ज़्यादा तेज़ होती है वो होती है ये रजिस्टर। फिर रजिस्टर के बाद जो दूसरा जो कंसेप्ट आता है वो होता है cache का। cache के अंदर क्या होता है, जैसे हमने वो न्यू मॉडल पढ़ा था, उसके अंदर हमें बताया गया था सीपीयू का स्ट्रक्चर क्या होता है, उसमें एएलयू और सीएलयू होती है। तो जैसे प्रोसेसर के अंदर भी एएलयू सीएलयू हो गई और उसको भी काम करने के लिए क्या चाहिएगा, memory unit चाहिएगी। तो सीपीयू के अंदर क्या होता है, इस वाली चिप के अंदर अलग अलग से सेक्शन बने हुए होते हैं। अगर मैं उसको अभी हार्डवेयर की क्लास अगर होती तो आपके मैं डिटेल में बता देता, पर ये हमारी ओवरव्यू क्लास है। तो उसके अंदर क्या होता है, अलग अलग से सेक्शन बने होते हैं जहाँ से सीपीयू अपने काम करने के लिए डेटा लेगा। तो जिन पार्टों से वो डेटा लेगा उसको कहा जाता है cache memory. फिर उसके बाद जो अगली पार्ट आता है वो होती है primary memory में, जिसमें random access memory होगी। ये क्या होती है, वोलाटाइल memory होती है। वोलाटाइल का मतलब है अगर आपके काम कर रहे हो, अगर आप system से लाइट चली गई तो आपका सारा डेटा जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो रैम के अंदर भी दो तरह के होते हैं। एक ये जैसे ये हमारे पास जो देख पा रहे हैं हम, ये होती है हमारी स्टैटिक रैम। स्टैटिक रैम के अंदर मैं दिखाऊं, ये सारी जितनी भी हैं ये सारी इन सब आईसी के ऊपर बिल्ड हैं। डायरेक्ट ये जो ऊपर स्ट्रक्चर बनता है ये फ्लिप फ्लॉप का बनता है। और ये इस तरफ जो हमारी रैम है वो है डायनेमिक रैम। डायनेमिक रैम में देखोगे आप तो इसका साइज़ जो है वो बहुत छोटा होगा और यहाँ पे जो हमारे अलग अलग से कंपोनेंट लगे हुए हैं, ये एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और छोटे छोटे बहुत सारे ट्रांजिस्टर भी हैं और कैपेसिटर भी हैं जो मिलके क्या करेंगे, फंक्शनैलिटी को प्रोवाइड करवाएंगे। तो डाइन जो स्टैटिक रैम होती है इसकी जो स्पीड है वो थोड़ी सी फास्टर होती है बाकायदा डायनामिक रैम के, पर इसकी कॉस्ट जो है वो इससे करीबन टेन टाइम्स या ट्वेल्व टाइम्स ज़्यादा हो जाती है। तो आज के टाइम पे जितने भी लोग जो हैं वो प्रेफर करते हैं वो DRAM को प्रेफर करते हैं। और स्टैटिक रैम का यूज़ होगा वो रिसर्च पर्पसेस में होता है, जहाँ पे हमें कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा फास्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। फिर उसके बाद हमारी जो memory आती है वो होती है read only memory. तो read only memory का मतलब क्या हुआ? Read only memory का मतलब ये हुआ कि आपने कोई भी एक सर्किट था या कोई भी प्रोग्राम था उसको एक चिप के अंदर डाला और उसको आप कोई भी चेंज नहीं कर सकता कि वो जैसा था वो वैसा का वैसा ही रहेगा। तो स्टार्टिंग में read only memory क्या थी? Read only memory हमारे मदरबोर्ड का वो पार्ट था, इससे पिछले वाली वीडियो में भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, जहाँ पे जब मैंने आपको बताया था कि ऑडियो चिप होती है, ईथरनेट चिप होती है, तो वो सारे किसके एग्जाम्पल हैं? वो सारे का एग्जाम्पल आपके rom के। और rom के भी क्या है, स्पेसिफिक कैटेगरीज है। rom को भी जो है वो अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक तो बेसिक हमारी read only memory होगी, फिर उसके बाद क्या किया, अगर मान लो कोई भी ऐसी सिचुएशन थी कि एक बार जो मैंने चिप बना दी वो बना दी, उसको चेंज नहीं किया जा सकता, तो क्या हो गया था, मोनोपोली हो जाती थी। बीच में क्या हुआ है, टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट हुई और हमारे पास क्या आया हुआ कि एक प्रोग्राम की हेल्प से मैं क्या कर सकता हूँ, एक rom का स्ट्रक्चर जो है वो या rom की फंक्शनैलिटी हो वो चेंज कर सकता हूँ। उसको बोला गया PROM. PROM के अंदर क्या करते थे आपकी, जैसे किसी स्पेसिफिक मशीन के ऊपर आपने आईसी को लगाया और लगाने के बाद क्या किया, उसको प्रोग्राम किया, तो उसको बोला गया PROM, यानी कि प्रोग्रामेबल read only memory. तो जैसे ये कंसेप्ट हुआ, इसके बाद भी इसमें थोड़ी सी परेशानी आई, तो फिर उसके लिए जो अगली चिप जो यूज़ की गई वो की गई erasable programmable read only memory, यानी कि जो मान लो एक बार PROM में आपने कंटेंट फिक्स कर दिया, आप उसको चेंज कर सकते हो, पर मैं चाहता हूँ कि कोई भी यहाँ से इसकी फंक्शनैलिटी हटा के कोई और फंक्शनैलिटी यूज़ की जाए, तो उसके लिए हमने क्या यूज़ किया, उसके लिए हमने EPROM चिप यूज़ की, जिसमें मैं क्या करता था, अल्ट्रा वायलेट रेज डालता था इसको इरेज करने के लिए, यानी कि मान लो इसका कंटेंट क्लियर हो जाता था और फिर इसको क्या करता, दोबारा प्रोग्राम कर देता था। पर उसका भी जैसे अल्ट्रा वायलेट रेज में भी क्या होता था, थोड़ी बहुत परेशानी आने लगी। तो उसके बाद हम जो नेक्स्ट चीज़ के ऊपर मूव कर गए वो थी EEPROM, यानी कि इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल rom. जो आज के टाइम पे आपके system में बायोस यूज़ होता है वो सारा होता है E P E E P ROM, जिसके अंदर जैसे आप अपने बायोस की सेटिंग में जाते हो और बायोस की सेटिंग में जाके आप उसकी फंक्शनैलिटी को चेंज कर सकते हो और वो सेटिंग आपकी सेव हो जाती है, जिसको आप चेंज करके दोबारा क्या है वो काम कर सकते हो। तो ये होते हैं हमारे तीन तरह के rom. फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं secondary memory के ऊपर। तो secondary memory मैंने आपको बताया था वो सारी memory जो कंप्यूटर के मदरबोर्ड के ऊपर नहीं होती पर जिसके अंदर डेटा स्टोरेज की कैपेसिटी होती है, उसको बोला जाता है secondary memory. उसके अंदर हमारे क्या आ गए, फ्लैश ड्राइव। फ्लैश का मतलब आपका कोई USB pen drive, floppy disk पहले यूज़ होती थी, आज के टाइम पे ऑब्सोलीट हो चुकी है। जिप डिस्क भी पहले होती थी, आज के टाइम पे ऑब्सोलीट हो चुकी है। सीडी डीवीडी आप सबने देख चुके हो। स्टोरेज टेप जो पहले हमारे पास कैसेट प्लेयर आते थे, शायद आज के टाइम पे तो लोगों ने नहीं देखा होगा, करीबन बीस, बीस साल पहले जो थे हमारे कैसेट प्लेयर आते थे जिसके अंदर कैसेट चलती थी, तो वो सारा भी किसका था एग्जाम्पल था, वो था एक स्टोरेज टाइप का। फिर उसके बाद स्मार्ट मीडिया, जैसे आप हमारे जो आज के टाइम पे अगर मैं कोई डिजिटल कैमरा ले लेता हूँ तो उसके अंदर ये काम, ये पेन ड्राइव लग जाता है जिसको memory कार्ड भी या चिप भी बोल सकते हो। रिमूवेबल हार्ड डिस्क ड्राइव, यानी कि जो extend, external hard disk drive होती है वो सारी यहाँ पे चल जाती है। माइक्रो ड्राइव के अंदर भी जैसे कोई भी मैंने छोटा कार्ड बनाया हुआ है, memory स्टिक अलग, again is a example of pen drive. Smart card जैसे हमारा आधार कार्ड हो जाता है या हमारा आज के टाइम पर लाइसेंस भी है, उसके अंदर भी memory हो जाती है। और जो मेरा फ़ोन का सिम भी है उसके ऊपर भी ये चिप बनी होगी और ये उसमें भी क्या होता है, डेटा स्टोर होता है, तो वो भी क्या है एक एक्सटर्नल memory है। Online storage site, online storage site ये मान लो जैसे आपका आपने गूगल ड्राइव के ऊपर डेटा सेव कर रखा है या वन ड्राइव के ऊपर डेटा सेव है, तो वो भी इसी का एग्जाम्पल है। और क्या होता है पीसी कार्ड। पीसी कार्ड मतलब वो एक्सटर्नल डिवाइस जो कंप्यूटर पे लग के उसकी फंक्शनलिटी को बढ़ा सकते हैं, तो वो भी क्या है, एक एक्स्ट्रा secondary memory है। तो हमने क्या कर लिया, हमने अब तक पढ़ लिया कि हमारे पास कौन-कौन सी मेमोरी होती है। पर जो मेन क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि हमें अपनी इतनी सारी मेमोरी बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी। जैसे पहले क्या होता था, पहले कंप्यूटर क्या था, बहुत कॉस्टली होते थे, और आज के टाइम पे क्या हुआ, उसको लोगों को, लोगों के पास एक्सेस कराने के लिए हमें क्या करना पड़ा, कॉस्ट कटिंग यूज़ करनी पड़ी। और वो इस तरीके से डिज़ाइन किया गया कि उसकी फंक्शनैलिटी भी मेंटेन रहे, उसकी स्पीड फास्ट हो जाए और लोगों के पास भी पहुंच जाए। तो हमने क्या किया, हमने अलग-अलग तरह की मेमोरी बनाई और उसको इस तरीके से डिज़ाइन कर लिया। तो ये जो है memory hierarchy इसको बोलते हैं। ये जो आपका पिरामिड बना हुआ है वो इस तरीके से बना हुआ है कि आप अगर ऊपर से नीचे की तरफ आओगे तो क्या होगा, आपका जो स्टोरेज स्पेस है वो बढ़ता चला जाएगा और स्टोरेज स्पेस बढ़ता चला जाएगा और उसके साथ साथ जो एक्सेसिंग टाइम है, यानी कि जितने टाइम पे जिस मेमोरी को एक्सेस किया जा सकता है वो कम होती जाएगी। ऊपर से नीचे आएंगे, स्टोरेज स्पेस बढ़ेगा, उसके साथ साथ मेमोरी एक्सेस टाइम जो है वो घटेगा। यानी कि यहाँ पे मैं ये बात कह सकता हूँ कि जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है एक्सेस टाइम से। तो सबसे पहले सीपीयू में जो top of the memory hierarchy आता है वो होता है सीपीयू रजिस्टर, मैं आपको बता चुका हूँ। फिर उसमें तीन तरह के cache होते हैं, level one, level two, level three. Level one होता है सीपीयू रजिस्टर के सबसे पास होता है, उसके बाद जो आता है वो लेवल थ्री आता है, उसके बाद जो आता है वो लेवल सॉरी वन के बाद आता है टू, टू के बाद आता है थ्री। और cache के बाद जो हमारा अगला हिस्सा आता है वो होता है रैम का। रैम के अंदर जैसे मेरी फिजिकल रैम है, वर्चुअल मेमोरी का कंसेप्ट क्या है, ये वर्चुअल मेमोरी क्या होती है आपकी, जैसे हमारे पास रैम होती है तो रैम हमारे कंप्यूटर में क्या होगी, जैसे चार जी बी है, छः जी बी है, आठ जी बी है या सोलह जी बी है। उसके अलावा कई बार हमारे ज़रूरत सिस्टम को ज़रूरत पड़ती है कि कई बार बहुत ज़्यादा रैम की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारा कंप्यूटर क्या करता है, हमें एक ऐसी फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करवाता है जिसके अंदर मैं क्या करूँगा, अपनी हार्ड डिस्क ड्राइव का एक स्पेसिफिक एरिया जो है वो सेलेक्ट कर लूँगा और वो काम करेगा एज ए रैम का। और वर्चुअल मेमोरी क्या हो सकती है, जो मेरी फिज़िकल रैम है ना उस साइज़ की डबल हो सकती है, उसकी एक गुना हो गई, डेढ़ गुना हो गई या दो गुना हो गई। ये मान लो अगर मेरे पास फिज़िकल रैम है चार जी बी तो मेरी वर्चुअल मेमोरी कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी आठ जी बी। अगर मेरे पास यहाँ पे सोलह जी बी है तो मेरी वर्चुअल मेमोरी कितनी हो जाएगी, बत्तीस जी बी। तो ये हार्ड डिस्क का पार्ट इसलिए एक्सेस किया जाता है क्योंकि वो दोनों सेम तरीके से काम करेंगे और मेरे कंप्यूटर को क्या लगेगा कि मेरी जो system रैम है उसका साइज़ जो है वो बहुत बड़ा है।
फिर उसके बाद जो अगली लेवल पे आते हैं वो होते हैं secondary storage device. Secondary storage device में क्या आ गया, मेरा रैम आ गया, बायोस आ गया, पर इसको रैम बायोस को मैं सेकेंडरी स्टोरेज नहीं कहूँगा, ये प्राइमरी स्टोरेज का ही आता है। रिमूवेबल ड्राइवर जो जैसे पेन ड्राइव हो गया, मेमोरी कार्ड हो गया, या फिर उसके बाद आता है नेटवर्क इंटरनेट स्टोरेज, जैसे मैंने कोई क्लाउड के ऊपर डेटा ले रखा वो सारा, और मेरे कंप्यूटर की क्या है, हार्ड डिस्क ड्राइव। फिर उसके बाद जो क्या होता है, हमारे कंप्यूटर के साथ जितने भी इनपुट डिवाइस होते हैं उनके अंदर भी क्या होती है, एक मेमोरी होती है, पर वो मेमोरी क्या होती है, बहुत कम होती है। तो वो क्या हो गया, सबसे लास्ट स्टेज पे आते हैं memory hierarchy के अंदर। इसके अंदर मेरे पास क्या आ गया, कीबोर्ड आ गया, माउस आ गया, रिमूवेबल मीडिया यानी कि मान लो जैसे मैं कोई कैमरा वैमरा या कोई माइक वाइक लगा रखा है वो आ गया, रिमोट सोर्स से अगर मैं कोई एक्सेस कर रहा हूँ, और अदर सोर्सेस क्या हो गया, उसके बाद memory hierarchy में आते हैं। तो उसके बाद जब हम बात करते हैं तो नेक्स्ट टॉपिक आता है मेमोरी की यूनिट, यानी कि अगर मान लो मेरे पास कंप्यूटर की मेमोरी है तो उस मेमोरी को किस तरीके से मापते हैं। तो कंप्यूटर में सबसे बेसिक यूनिट होती है वो होती है बिट। बिट को कैसे बनाया जाता है, एक फ्लिप फ्लॉप के ज़रिए। फ्लिप फ्लॉप को आप कैसे कंसिडर कर सकते हो, फ्लिप फ्लॉप बराबर होता है आपका जैसे कोई घर में इलेक्ट्रिसिटी वाला स्विच होता है, वो या तो ऑन रहेगा या ऑफ रहेगा, उसके ऊपर दो स्टेट होती हैं। तो जो फ्लिप फ्लॉप होता है वो इसी तरीके की सिचुएशन को डिपेंड करता है, या तो उसके ऊपर वैल्यू वन होती है या उसके ऊपर वैल्यू ज़ीरो होती है। तो ये वन ज़ीरो की वैल्यू जो होगी उसको बोला जाता है binary digits. तो जैसे एक स्विच हो गया, सिंपल स्विच क्या बोलेगा आपका, एक binary digits बनेगा। पर हमेशा ऐसा नहीं होता कि कंप्यूटर में सिर्फ एक ऑन या ऑफ से कोई भी जो है वो रिजल्टेंट बना सके। तो अगर मान लो मेरे को कोई भी मतलब बनाना है ऑन ऑफ ऑन ऑफ की सीरीज से, तो मैं क्या कर सकता हूँ, तो ये बहुत सारे स्विचेस जो है वो एक साथ लगा देता हूँ। तो उसके ऊपर जो वैल्यू आएगी उससे मैं क्या करूँगा, उसकी अलग अलग स्टेजेस से अलग अलग चीज़ों को रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। तो जैसे मान लो अगर मैं आठ डिजिट या जो आपके आठ स्विचेस एक साथ निकाल देता हूँ और उसमें कुछ ऑन कर के छोड़ देता हूँ, कुछ ऑफ करके छोड़ देता हूँ, तो ऐसे जो है वो एक स्विच की सीरीज़ बन जाएगी जिसको नाम दे दिया गया है एक बाइट के तौर पे। एक बाइट के तौर पे फिर हमारा जो अगला जो नेक्स्ट स्टेप हुआ कि बाइट आ गई और उसके बाद भी हमारे पास जैसे ज़ीरो वन ज़ीरो वन की सीरीज़ करनी है जिसको binary digits कहते हैं, और ये एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है आज के टाइम पे, क्योंकि हर एक कोई अंडरस्टैंड कर सकता है इसको, सबकी रिप्रेजेंटेशन है वो सेम हो सकती है। तो फिर उसके बाद क्या किया गया, मान लो मेरे पास आठ स्विच लग गए, आठ से मैंने ये निकाल दिया क्या मतलब होता है। अब उसी के अंदर उसका मेरे को अगर बेस बढ़ाना है तो उसमें और सारी भी चीज़ें रिप्रेजेंट करनी है, तो हमने क्या किया, two raise to power ten को कंसिडर किया।
उसमें 10 बिट का एडिशन किया गया। तो 10 बिट से जितनी नंबर ऑफ स्टेज प्रोवाइड की करवाई जा सकती हैं वो होती है 1024। इसको कैसे निकालेंगे, two raise to power ten. तो वो सारी चीज़ें मिलके उन्होंने हमारे पास क्या बनाया, एक के बी बनाया, जिसको आपने जानते हो। फिर एक के बी के अंदर two raise to power ten add हुई तो हमारे पास एम बी बनेगा, फिर जी बी बनेगा, फिर टी बी बनेगा। आपने इतना सारा डेटा तो आज के टाइम पे भी आपको यूज़ कर देते हो, जैसे आपका फ़ोन का नेटवर्क होता है, आपको पता है कि इतनी एम बी डेटा मिलता है, इतनी जी बी डेटा मिलता है। अगर आपको एक्सटर्नल है डिस्क ड्राइव लोगे तो आपको ये पता चलेगा कि इतना टी बी डेटा मिलता है। तो उससे आगे की सीरीज़ क्या है, अगर टी बी को भी अगर मैं इकट्ठा करूँ one zero two four T B को भी इकट्ठा करूँ तो एक पेटाबाइट बनता है, उसके बाद एक्साबाइट, इसके बाद जेटाबाइट, उसके बाद योटाबाइट, योटाबाइट के बाद ब्रोंटोबाइट और ब्रोंटो के बाद जियोबाइट। जियोबाइट क्या है, अब तक प्रेजेंटली अवेलेबल हाईएस्ट memory है जो फिजिकल एग्जिस्टेंस में है। इसके बाद भी अगर मैं memory निकालूंगा तो बहुत सारी memory के नाम जो दे रखे हैं, पर वो आज के टाइम पे भी प्रैक्टिकली इस टाइम पे अवेलेबल नहीं है। तो ये जो है ये यूनिट है हमारे कंप्यूटर की memory की जो आज के टाइम पे यूज़ हो रही है। और ये सारा चार्ट है। अगर आपको ये चीज़ इस तरीके से याद ना रहे तो आप क्या कर सकते हो, एक छोटी सी लाइन से याद कर सकते हो कि भाई भाई कोई मिल गया था पहले इसी जगह, ये बाजू गली में। आप मैं को हटा दो तो जैसे B for binary digit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zontabyte, yottabyte, brontobyte और जियोबाइट। तो इस तरीके से क्या कर सकते हो, अगर आप एक सिंगल सी ये लाइन याद रख लो तो इस लाइन के ऊपर भी आप जो है ये पूरी यूनिट जो है वो रिमेंबर कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। होप करता हूँ कि मैं, मैंने जो समझाया आपको समझ में आया है। अगर उसके बाद भी अगर कोई आपको या डाउट है या कोई प्रॉब्लम है या कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको चीज़ें सही लगी हैं तो उसके बारे में आप चाहे शेयर कीजिएगा। और अगर आपका कोई और स्टूडेंट भी है, आप अगर आपका कोई और फ्रेंड भी है जो पढ़ना चाह रहा है पर उसके पास कोई सोर्स नहीं है पढ़ने का, तो उससे भी आप ये वीडियो फॉरवर्ड कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you all, thank you for watching.